मित्रों, वीडियो में आगे जाने से पहले अपना पाँच सेकंड का कीमती वक्त देकर सब्सक्राइब करें अपने इस चैनल को और बेल आइकन भी दबाएँ, जिससे आगे आने वाली वीडियो सीधे आपके पास पहुँच जाए। चलते हैं आज पुनः एक नए पाठ की ओर, जो कि ग्यारहवा पाठ है। एकादशः पाठः, ग्यारहवा पाठ। ग्यारहवा पाठ, महाभिनिष्क्रमण। पाठ का नाम क्या है? महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण का अर्थ क्या होता है? तो यह शब्द जो है, यह बौद्ध संप्रदाय में प्रयोग किया जाता है। महाभिनिष्क्रमण मतलब निष्क्रमण संस्कार नाम से है ये, और यह संस्कार जो है, यह बौद्ध धर्म का प्रमुख संस्कार कहा गया है। और इसके बारे में अपन बौद्ध धर्म के बारे में थोड़ा सा समझेंगे और जो उनके प्रवर्तक कहे जाते हैं गौतम बुद्ध, उनके बारे में भी पढ़ेंगे। चले चलते हैं, यहाँ परिशिष्ट दिया हुआ है, परिशिष्ट में पढ़ लेते हैं पाठ के बारे में क्या कहा है। पुरा भारतवर्षे कपिलवस्तु नाम्नि नगरे शुद्धोधनो शुद्धोदनो नाम राजा अभवत। पुरा पुरा मतलब होता है प्राचीन काल, तो प्राचीन काल में भारतवर्षे, भारतवर्षे मतलब भारतवर्ष में, कपिलवस्तु नामनी, कपिलवस्तु नामनी मतलब कपिलवस्तु नाम का, नगरे, नगरे मतलब नगर में, तो प्राचीन काल में कपिलवस्तु नाम के नगर में शुद्धोदन, शुद्धोदन नाम का, शुद्धोदन नाम राजा अभवत, राजा मतलब राजा, अभवत मतलब हुआ। तो प्राचीन भारतवर्ष में कपिलवस्तु नाम के नगर में शुद्धोदन नाम का राजा हुआ। तस्य पुत्रः सिद्धार्थः आसीत्। तस्य मतलब उसका, पुत्रः मतलब पुत्र, सिद्धार्थः मतलब सिद्धार्थ, आसीत् मतलब था। तो उसका जो पुत्र था उसका नाम था क्या? सिद्धार्थ। सिद्धार्थ था उनके पुत्र का नाम। अयम गौतम इति वंश नामना ख्यात आसीत्, ख्यातः आसीत्। अयम, अयम मतलब यह, गौतम, गौतम मतलब गौतम, इति मतलब इस प्रकार, वंश मतलब वंश, नामना मतलब नाम, ख्यातः मतलब विख्यात, आसीत मतलब था। तो यह गौतम इस प्रकार के वंश के नाम से विख्यात था। गौतम जो था यह शब्द इनके वंश का नाम गौतम था, इस वंश से विख्यात वंश था इनका। सिद्धार्थः सांसारिक भोगानां नस्वरतां प्राणिनां कष्टानां च अवलोक्य राज्यभोगात् विरक्तः जातः। सिद्धार्थः, सिद्धार्थः मतलब सिद्धार्थ, जो कि पुत्र किसके थे? शुद्धोदन के पुत्र थे सिद्धार्थ सिद्धार्थ। तो संसार भोगानाम संसार भोगानाम मतलब संसार भोगों को या संसार भोगों की नश्वरताम नश्वरताम मतलब नश्वरता को, प्राणी नाम मतलब प्राणियों के, कष्टानी मतलब कष्टों को, च मतलब और। तो जो सिद्धार्थ थे वह सांसारिक भोगों की नश्वरता को और प्राणियों के कष्टों को अवलोक्य अवलोक्य मतलब होता है देखकर। राज्य भोगात मतलब राज्य भोग से, राज्य भोगात मतलब राज्य भोग से, विरक्त विरक्त मतलब विरक्त, जाता मतलब हुए। तो यह सांसारिक भोगों की नश्वरता को देखकर और प्राणियों के कष्टों को देखकर राज्य भोग से विरक्त हुए। अयमेव सिद्धार्थः सिद्धार्थः अनंतरम गौतम बुद्धः इति नाम्ना प्रसिद्धः अभवत्। अयम एव यह ही सिद्धार्थः सिद्धार्थ नाम से अनंतरम मतलब बाद में, तो यह जो सिद्धार्थ हैं यही बाद में गौतम बुद्ध इति नामना, गौतम बुद्ध इस नाम से प्रसिद्ध अभवत मतलब हुए, तो गौतम बुद्ध इस नाम से प्रसिद्ध हुए। आगे पुराणेषु एषः विष्णोः अवतारः अपि कथ्यते। पुराणेषु, पुराणेषु मतलब पुराणों में, एषः मतलब इन्हें, तो पुराणों में इन्हें विष्णोः अवतारः, विष्णु का अवतार, अपि कथ्यते, अपि कथ्यते मतलब भी कहा जाता है, अपि मतलब होता है भी, कथ्यते मतलब कहा जाता है। तो पुराणों में इन्हें विष्णु का अवतार भी कहा जाता है। नाट्यांशोऽयं सिद्धार्थस्य परिव्रज्या ग्रहण पूर्वस्य मानसिक अवस्थां प्रकटयति। क्या कहा? नाट्यांशो अयम, तो नाट्यांशः अयम, जो नाट्यांश है, ये नाट्य का अंश दिया हुआ है, नाटक का अंश जो यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें क्या है? सिद्धार्थस्य मतलब सिद्धार्थ के, परिव्रज्या, परिव्रज्या मतलब होता है एक प्रकार का जो परिव्रज्या कहलाता है, एक नियम कहलाता है, तो उस नियम के, या परिव्रज्या मतलब दीक्षा भी अपन कह सकते हैं। ग्रहण पूर्वस्य, ग्रहण पूर्वस्य मतलब ग्रहण करने के पूर्व की, मानसिक मतलब मानसिक, अवस्थाम प्रकटयति मतलब अवस्था को प्रकट करता है। तो जो यह यहाँ पर नाट्यांश दिया गया है, यह सिद्धार्थ के परिव्रज्या ग्रहण करने के पूर्व की मानसिक दशा को प्रकट करता है। किस प्रकार की मानसिक दशा थी उनकी परिव्रज्या धारण करने से पूर्व या ग्रहण करने से पूर्व। चलो अब चलते हैं पाठ जहाँ से स्टार्ट होता है। सिद्धार्थ कहते हैं पहले, सिद्धार्थ स्व स्वगतम चिंतयन हंत कियति विडंबना मानव शरीरस्य वासंतिकम यौवनम।
कुसुम सुकुमार मनोहरा देह संपत किमिदम सर्वम स्थिरम। क्या कह रहे हैं यहाँ पर? सिद्धार्थ, सिद्धार्थ क्या कह रहे हैं? स्वगतम चिंतयन, स्वगतम मतलब अपने मन ही मन, चिंतयन, चिंतयन मतलब सोचते हुए। सिद्धार्थ अपने मन ही मन सोच रहे हैं। हंत कियति विडंबना, हंत मतलब हाय, कियति, कियति मतलब किस प्रकार की या कैसी, विडंबना मतलब समस्या या दुख। तो किस प्रकार का, अरे किस प्रकार का दुख, ऐसा कह रहे हैं। कियति विडंबना, हाय किस प्रकार का दुख, मानव शरीरस्य, मानव के शरीर का, या मानव शरीर की कैसी विडंबना है। वासंतिकम यौवनम, वासंतिकम यौवनम मतलब वसंत के समान, वासंतिकम मतलब वसंत के समान, जिस प्रकार से वसंत की ऋतु होती है उसी प्रकार कहा। तो वसंत के समान यौवनम मतलब यौवन। कुसुम सुकुमार मनोहरा देह संपत, कुसुम मनोहराह, क्या कहा? कुसुम सुकुमार, अलग अलग शब्द हैं, एक तो कुसुम सुकुमार और मनोहरा देह संपत। कैसी? कुसुम के समान मनोहर और सुकुमार देह संपत मतलब शरीर की संपत्ति। तो सुंदर पुष्प के समान यह जो शरीर है, शरीर रूपी शरीर की संपत्ति। किमिदम सर्वम स्थिरम, किम इदम, क्या यह, इदम मतलब होता है यह, क्या यह, सर्वम मतलब सभी, स्थिरम यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है, प्रश्न मन में पूछ रहे हैं जो यह शरीर है, इस मानव शरीर की किस प्रकार की विडंबना है, यह वसंत के समान यौवन और सुकुमार मनोहर पुष्प के समान यह देह रूपी संपत्ति। किम इदम सर्वम स्थिरम, क्या यह सभी स्थिर हैं? किम यशोधरायाः यौवनम चपलम, किम क्या, यहाँ भी प्रश्न पूछ रहे हैं मन में, किम यशोधरायाः, यशोधरा का, यौवनम चपलम, क्या यौवन भी स्थिर है? क्या यशोधरा का भी यौवन स्थिर है? किम जरा व्याधिर्मृत्युश्च मदीया अंतर्पुर परिचायिका कदापि न नाक्रमिष्यति नाक्रमिष्यन्ति। किम मतलब क्या, जरा, जरा मतलब होता है बुढ़ापा, व्याधिर, व्याधिर मतलब होता है रोग, और मृत्यु, चा मतलब और, मृत्यु मतलब मृत्यु। तो क्या बुढ़ापा, व्याधि मतलब रोग, तो बुढ़ापा, रोग और मृत्यु। मदीया मतलब मेरे, मेरी या मेरे या मेरी, तो मदीया है तो मेरी। अंतःपुर परिचायिका, अंतःपुर की जो परिचायिकाएं हैं, अंतःपुर की सेविकाएं हैं, तो उन सेविकाओं पर भी कदापि नाक्रमिष्यन्ति, कदापि मतलब होता है कभी भी, तो न आक्रमिष्यन्ति मतलब कभी आक्रमण नहीं करेंगी। ये भी मन में विचार कर रहे हैं, क्या जो यह व्याधि है, रोग है, बुढ़ापा है और मृत्यु है, क्या यह मेरे अंतःपुर की परिचा परिचायिकाओं पर भी आक्रमण नहीं करेंगी? इस प्रकार से किम एता किमेता ना जानन्ति यद्यौवनम चपलता। क्या कहा? किमेता ना जानन्ति यद्यौवनम चपलता। किमेता क्या इस प्रकार, या क्या यह ना जानन्ति नहीं जानते हैं कि यौवनम चपलता, यौवन की स्थिरता। क्या कह रहे हैं? क्या यह नहीं जानते कि यौवन कैसा है? चपल है, अस्थिर है, मतलब स्थिर नहीं है। जरा रूपम नाशयिष्यति, जरा मतलब होता है बुढ़ापा, रूपम मतलब होता है रूप, और नाशयिष्यति मतलब नाश करेगा। जो बुढ़ापा है यह रूप का नाश करेगा, ये कह रहे हैं यहाँ पर। अब यशोधरा हैं, वो बोलती हैं, तो इनके इस प्रकार के मन में विचार का, ये केवल मन में विचार कर रहे हैं, लेकिन पुनः जो यशोधरा हैं, यशोधरा बोलती हैं। चलें देखें क्या बोलती हैं। यशोधरा कुमार कुमार किम चिंतयति भवान। क्या कह रहे हैं? कुमार कुमार किम चिंतयति भवान। तो यशोधरा का कथन है, यशोधरा कह रही हैं कि हे कुमार, हे कुमार, आप क्या सोच रहे हैं? किम मतलब क्या, चिंतयति मतलब सोच रहे हैं, भवान मतलब आप, तो आप क्या सोच रहे हैं? सिद्धार्थ, अब सिद्धार्थ कहते हैं, ना किमपि यशोधरे, ना किमपि यशोधरे, ना किमपि यशोधरे मतलब ना मतलब नहीं, किम अपि मतलब कुछ भी, यशोधरे मतलब यशोधरा, ना किमपि यशोधरे कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ। उद्विग्न मेव मे चेतः, मे मतलब होता है मेरा, चेतः मतलब होता है मन, उद्विग्न, उद्विग्न मतलब होता है घबराना या परेशान, तो मेरा मन परेशान है। कौन कह रहा है? सिद्धार्थ कह रहे हैं मेरा मन परेशान है। इत एहि अत्रोपविश, इत एहि, इत एहि मतलब होता है यहाँ आओ, इत एहि मतलब यहाँ आओ, और अत्रोपविश दो शब्द हैं, अत्र और उपविश, तो यहाँ आओ और यहाँ बैठो। कौन कह रहे हैं? सिद्धार्थ कह रहे हैं यशोधरा से। इदमेव विलोक्य आश्चर्य अनुभवामि यशोधरे।
क्या कह रहे हैं? इदमेव विलोक्य, इदम एव यह ही या यही, विलोक्य मतलब देखकर, आश्चर्यम मतलब आश्चर्य, अनुभवामी मतलब अनुभव करता हूँ, यशोधरे मतलब यशोधरा, कि हे यशोधरे मैं यह सब देखकर ही आश्चर्य का अनुभव करता हूँ। यत की वयम हम सब मनुष्याः मतलब मनुष्य, प्रतिदिनम प्रतिदिन, ग्रसंतीम ग्रसंतीम मतलब ग्रस रहे हैं, मृत्युराक्षसीम मृत्युराक्षसी मतलब मृत्यु राक्षसी के द्वारा या फिर मृत्यु रूपी राक्षसी। जानंतोपि न सोचामः, जानंतो अपि मतलब जानते हुए भी, न सोचामः नहीं सोचते हैं। क्या कह रहे हैं? यशोधरे मतलब यशोधरा, यशोधरा से कह रहे हैं कि यशोधरा, हम मनुष्य यह जानते हुए भी नहीं सोच रहे हैं, चिंतन नहीं कर रहे हैं कि जो मृत्यु रूपी राक्षसी है वह मनुष्य को प्रतिदिन खाती है या फिर प्रतिदिन खा रही है मृत्यु रूपी राक्षसी। अद्य न जाने मदीये हृदये कश्चन व्यक्ति यत् जरां व्याधिं मृत्युं च विजित्यैव मनुष्यस्य यौवनं विलासश्च शोभते। अद्य न जाने, क्या कह रहे हैं, जो कि ये सब चिंतन चल रहा है इनके मन में, सिद्धार्थ के मन में। अद्य ना जाने, आज, अद्य मतलब होता है आज, ना जाने, ना मतलब नहीं, जाने मतलब जाने, या फिर ऐसा ना जाने मतलब ना जाने डायरेक्ट ही अपन अपनी हिंदी में भी बोल सकते हैं। तो आज ना जाने मदीये, मदीये मतलब मेरे, हृदय मतलब हृदय में, कश्चन, कश्चन मतलब कुछ, वक्ति, वक्ति मतलब कह रहा है। तो आज ना जाने मेरा हृदय कुछ कह रहा है, यत की मेरा हृदय कुछ कह रहा है कि जरा व्याधिम मृत्युम च विजित्यैव मनुष्यस्य यौवनम विलासश्च शोभते। जराम, जराम मतलब होता है बुढ़ापा, व्याधिम, व्याधिम मतलब होता है रोग, मृत्युम मतलब मृत्युम, च मतलब और। मेरा मन कुछ सोच रहा है कि बुढ़ापा, व्याधि और मृत्यु को विजित्यैव, विजित्यैव मतलब जीत कर ही, विजित्य और एव शब्द है यहाँ पर, तो विजित्यैव तो मृत्यु आदि को जीत कर ही मनुष्यस्य मनुष्य का यौवनम मतलब यौवन, विलासश्च, विलासश्च मतलब यौवन और विलास, शोभते मतलब शोभा देता है। तो मृत्यु को जीत कर ही मनुष्य के यौवन और विलास हैं जो यह शोभा देता है या शोभा देते हैं।
नृत्य संगीत वादित्रेषु नानुरंज नानुरंजयामि। नृत्य संगीते, नृत्य संगीत मतलब नृत्य संगीत, नृत्य और संगीत आदि। वादित्रेषु, वादित्रेषु मतलब जो और वाद्य यंत्र हैं वह, तो नृत्य संगीत आदि और गाने से क्या है, नानुरंज नानुरंजयामि, ना अनुरंजयामि मतलब प्रसन्न नहीं होता हूँ। ना च, ना मतलब नहीं, च मतलब और, और क्या, तुष्यामि, क्या कहा, ना च तुष्यामि, तुष्यामि मतलब होता है संतुष्ट होता हूँ। क्रीड़ो क्रीड़ोद्यान द्रुमैः, अलग अलग शब्द हैं, एक तो क्रीड़ा, दूसरा उद्यान और तीसरा द्रुम। द्रुम मतलब होता है वृक्ष, उद्यान मतलब होता है बगीचा या उद्यान, क्रीड़ा मतलब होता है खेल, और ना ही उद्यान में क्रीड़ा करने से संतुष्ट होता हूँ। और क्या कहा, प्रेक्षागृह पंजरैः, प्रेक्षागृह पंजरैः मतलब, प्रेक्षागृह मतलब होता है नाट्यशाला, तो नाट्यशाला में पंजरैः मतलब पात्रों से, तो प्रेक्षागृह के पात्रों से भी संतुष्ट नहीं होता हूँ। और स्नान गृह निर्झरैः, स्नान गृह निर्झरैः मतलब स्नान गृह में बहने वाले झरनों से या फिर स्नान आदि के लिए जो झरने बह रहे हैं उनसे भी संतुष्ट नहीं हो रहा हूँ या संतुष्ट नहीं हूँ। यशोधरा, अब ये सब बातें जब वो कह रहे हैं यशोधरा से, तो यशोधरा कहती है, तर्हि किम व्यवशीयते भवता, तर्हि किम व्यव व्यवशीयते भवता, तर्हि, तर्हि कुमार, तो कुमार किम व्यवशीयते, व्यवशीय, ये व्यवशीयते, व्यवशीयते मतलब होता है निश्चय किया, भवता मतलब होता है आपने, तो कुमार आपने क्या निश्चय किया। सिद्धार्थ, अब सिद्धार्थ बोल रहे हैं, इदमेव वांछामि यशोधरे, यशोधरे ये मतलब यशोधरा, इदमेव मतलब यह ही, वांछामि मतलब चाहता हूँ, यह ही चाहता हूँ। क्या चाहता हूँ, कह रहे हैं इदमेव इच्छामि यशोधरे, यह ही चाहता हूँ यशोधरा। यदधुना परिव्राजको भूत्वा मृत्योर्ग्रहाय तपश्चरेयम।
यदधुना यदधुना परिव्राजको भूत्वा मृत्योर्निग्रहाय तपश्चरेयम। अब सिद्धार्थ कह रहे हैं कि यद अधुना अधुना मतलब आज, यत मतलब की तो आज परिव्रज्यको भूत्वा परिव्रज्यको भूत्वा मतलब परिव्रजक कहलाते हैं संन्यासी, भूत्वा मतलब होकर, कि अब अधुना, यद अधुना मतलब अब, कि अब संन्यासी बनकर मृत्योर निग्रहाय मृत्योर निग्रहाय मतलब मृत्यु को पराजित कर, निग्रह मतलब होता है पराजित तो मृत्यु को पराजित कर तपश्चर्यम, तपस्या करूँगा। यशोधा, इस प्रकार से इच्छा कर रहा हूँ मैं मैं इस प्रकार से सोचता हूँ कि अब संन्यासी बनकर और मृत्यु को पराजित करने के लिए तपस्या करूँगा। यशोधरा, अब यशोधरा बोलती हैं, किमिदम भाषते भवान। किम इदम किम इदम मतलब यह क्या, भाषते भाषते मतलब कह रहे हो, तो भवान मतलब होता है आप, आप यह क्या कह रहे हैं। परिव्रज्यायाः नायम समयः, परिव्रज्यायाः मतलब होता है समाधि, परिव्रज्य मतलब समाधि होती है, परिव्रज्या मतलब, तो नायम समयः यह समय नहीं है, यह परिव्रज्या का समय नहीं है। कतिपय मासेभ्यः पूर्वमेव तु भवान् शाक्यवंशधरस्य कुमार कुमार राहुलस्य जनकः संजातोस्ति। क्या कहा? आप यह क्या कह रहे हैं? यह परिव्रज्या धारण करने का समय नहीं है। कतिपय मासेभ्यः पूर्वमेव, कतिपय मतलब होता है कुछ ही, मासेभ्यः मतलब माहों के, पूर्वमेव मतलब पहले ही, तो कुछ माहों के पहले ही तो भवान, भवान मतलब आप, शाक्यवंशधरस्य कुमार, शाक्यवंश मतलब शाक्य वंश के, तो शाक्य वंश को धरस्य मतलब धारण करने वाले, शाक्य वंश को धारण करने वाले कुमार मतलब कुमार, राहुलस्य, राहुलस्य मतलब राहुल को या राहुल के, जनकः मतलब जनक पिता, संजातो अस्ति मतलब हुए हैं। तो कुछ ही माह पूर्व तो आप शाक्य वंश को धारण करने वाले कुमार राहुल के पिता बने हो। आगच्छतु भवान अद्य कुमार राहुलस्य अभिनिष्क्रमण संस्कारः। आगच्छतु, आगच्छतु मतलब आओ, भवान मतलब आप, तो आप आओ, अद्य कुमार, अद्य मतलब आज, कुमार मतलब कुमार, राहुलस्य मतलब राहुल का, तो आज कुमार राहुल का अभिनिष्क्रमण संस्कारः मतलब आज कुमार राहुल का अभिनिष्क्रमण संस्कार है।
कौन कह रहा है? यशोधरा कह रही हैं, आज तो राहुल का अभिनिष्क्रमण संस्कार है। अब सिद्धार्थ बोलते हैं, न किमपि इच्छामि यशोधरे। जो सिद्धार्थ हैं वो बोल रहे हैं कि न किमपि इच्छामि, ना मतलब नहीं, किमपि मतलब होता है कोई भी, इच्छामि मतलब इच्छा, तो अब मेरी कोई इच्छा नहीं है। ना किमपि इच्छा इच्छामि यशोधरे, यशोधरा मेरी कुछ भी इच्छा नहीं है, कुछ भी मेरी करने की इच्छा नहीं कर रही है, मेरी इच्छा नहीं हो रही है अब कुछ करूं। आगच्छतु भवान यहाँ अद्यैव प्रव्रज्यायै प्रव्रज्यायै अनुमतिं ग्रहातुं महाराजस्य अद्यैव आज ही प्रव्रज्यायैः प्रव्रज्यायैः मतलब प्रव्रज्या की, अनुमतिम मतलब अनुमति, ग्रहीतुम मतलब लेने के लिए, महाराजस्य मतलब महाराज के, सौध सौधमुपसर्पा सर्पामि सौधमुपसर्पामि मतलब महल में जाऊंगा। अद्यैव प्रव्रज्यायैः अनुमतिम, आज ही प्रव्रज्या की अनुमति के लिए, इस प्रकार से वह कह रहे हैं। किससे कह रहे हैं? सिद्धार्थ कह रहे हैं यशोधरा से कि यशोधरा मेरी अब कुछ करने की इच्छा नहीं है, आज ही संन्यास की अनुमति लेने के लिए महाराज के पास महल में जाऊंगा। और इस प्रकार से कहते हुए धीरे धीरे पीछे हो रहे हैं और कह रहे हैं कि आज ही संन्यास के लिए जाऊंगा। जब इस प्रकार अब यशोधरा बोलती हैं, यशोधरा मतलब यशोधरा बोलती है, तार स्वरेण, तार स्वरेण मतलब ऊंचे स्वर में, कुत्र प्रयाति कुमार, कुत्र प्रयाति कुमार, बहुत ऊंचे स्वर में बोल रही है कि कुत्र प्रयाति कहाँ जा रहे हो कुमार, हो कुमार, अरे कुमार कहाँ जा रहे हो, इस प्रकार से बोलते हैं। आज इस पाठ में इतना ही रहने देते हैं। यहाँ एक दृश्य अपना पूरा हो गया, जो ये दूसरा दृश्य है ये अगले वीडियो में अपन क्रमशः देखेंगे।